Friends, icon engineering tuition classes में આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે. ELECTRICAL ડિપ્લોમા સેમેસ્ટર ત્રણમાં એક મહત્વનો સબ્જેક્ટ આવે છે, તે ELECTRICAL ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટ છે, જેનો સબ્જેક્ટ કોડ 4330903 છે. આજે આપણે તેના સેકન્ડ ચેપ્ટર, જેનું નામ છે પોટેન્શિયોમીટર અને બ્રિજીસ વિશેના મહત્વના ટોપિક વિશે ભણીશું. અને આપણે એક સિરીઝ શરૂ કરી છે, જેમાં એક પછી એક ડિપ્લોમા સેમેસ્ટર ત્રણના બધા જ સબ્જેક્ટના વીડિયો અપલોડ થતા રહેશે. એટલે આ ચેનલ પર જેટલા વિદ્યાર્થીઓ નવા હોય તે બધા વિદ્યાર્થીઓ આ ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરી લે. અને આ વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં WhatsApp GROUP અને ટેલિગ્રામ ગ્રુપની લિંક પણ મૂકેલી છે, જેમાં તમે જોડાઈ શકો છો. સાથે ડિસ્ક્રિપ્શનમાં ICONENGEERINGTUTORIALS એપ્લિકેશનની લિંક પણ મૂકેલ છે, જેમાંથી તમે વીડિયો અને પીડીએફ પણ મેળવી શકો છો. તો હવે આપણે શરૂ કરીએ ચેપ્ટર નંબર બે. સબ્જેક્ટ છે EI અને એમાં ટોપિક છે પોટેન્શિયોમીટર પ્રિન્સિપલ. આજે આપણે એનો પાર્ટ વન જોઈશું, જેના અંદર પોટેન્શિયોમીટરના પ્રિન્સિપલ વિશે ચર્ચા કરીશું. કાલે આપણે એનો પાર્ટ ટુ લાવીશું, જેના અંદર આપણે ક્રોમ્પટન પોટેન્શિયોમીટર વિશે વાત કરીશું. તો ચલો આપણે શરૂ કરીએ. तो પ્રિન્સિપલ ઓફ પોટેન્શિયોમીટર, ये उसकी फिगर है। પ્રિન્સિપલ ઓફ પોટેન્શિયોમીટર की ये फिगर है, जो कि પ્રિન્સિપલ ઓફ પોટેન્શિયોમીટર और जो क्रॉम्पटन पोटेंशियोमीटर होता है, ये दोनों बार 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 GTU के एग्ज़ाम में हर बार पूछी गई है। कभी तीन मार्क्स में या कभी चार मार्क्स में या कभी सात मार्क्स में भी पूछा गया है क्रॉम्पटन पोटेंशियोमीटर के बारे में। लेकिन क्रॉम्पटन पोटेंशियोमीटर कैसे ऑपरेट होता है ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। हम पहले वीडियो में ये देखेंगे कि पोटेंशियोमीटर किस प्रिंसिपल पे ऑपरेट होता है, हम इसके बारे में जानेंगे। तो इस सर्किट के अंदर एक स्टैंडर्ड सेल लगाया हुआ होता है, स्टैंडर्ड सेल लगाया हुआ होता है जो कि इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो करवाता है। स्टैंडर्ड बैटरी के द्वारा इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो होता है। अब और इस सर्किट के अंदर करंट को लिमिट करने के लिए यहाँ पे एक रेगुलेटिंग रजिस्टर का भी प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे एक रेगुलेटिंग रजिस्टर का भी प्रयोग किया जाता है। फिर इस रेगुलेटिंग रजिस्टर के द्वारा, और ये रेगुलेटिंग रजिस्टर जो होता है ये एक टाइप का वेरिएबल रजिस्टर होता है। वेरिएबल रजिस्टर यानी कि वेरिएबल रजिस्टर यानी कि वो रजिस्टर के जिसकी वैल्यू हम वेरी कर वेरी कर सकते हैं। अगर हम प्रतिरोध यानी कि रजिस्टर की वैल्यू अगर हम वेरी करेंगे तो साथ ही में इस पूरी सर्किट के अंदर जो करंट बहने वाला जो करंट है ये भी वेरी करेगा। ये करंट अगर चेंज हो जाएगा तो हमें हमारा जो पोटेंशियोमीटर जिस प्रिंसिपल पे ऑपरेट करता है वो प्रिंसिपल हमें यहाँ पे अचीव हो जाएगा।
तो अब हम शुरू करते हैं। सर्किट के अंदर यहाँ पे एक ये रजिस्टर दिया हुआ है। इस रजिस्टर यानी कि ये जो डार्क मैंने लाइन की हुई है, इस लाइन को यानी कि इस वायर को कहा जाता है स्लाइड वायर। इस वायर को कहा जाता है स्लाइड वायर। इसको स्लाइड वायर इसलिए कहा जाता है कि ये जो सी पॉइंट हमें को हमें जो देखने को मिल रहा है, हमें जो ये सी पॉइंट पे ये जो साइन देखने को मिल रहा है, यानी कि ये जो कॉन्टैक्ट दिखने को मिल रहा है हमें, ये वाला कॉन्टैक्ट, ये वाला कॉन्टैक्ट वेरिएबल कॉन्टैक्ट होता है, यानी कि ये कॉन्टैक्ट इस पूरे स्लाइड वायर पे ऐसे मूव कर सकता है। ये कॉन्टैक्ट इस पूरे स्लाइड वायर पे मूव करने, मूव करके हम गैल्वेनोमीटर के अंदर नल डिफ्लेक्शन अचीव करते हैं। तो हम देखते हैं कि हमने जैसे, और यहाँ पे हमने सबसे सबसे पहले हम ये जानते हैं कि पोटेंशियोमीटर का यूज़ क्यों किया जाता है। पोटेंशियोमीटर का जो यूज़ किया जाता है ये अननोन वोल्टेज मेजरमेंट करने के लिए काम करता है, अननोन रेजिस्टेंस मेजर कर सकता है, अननोन करंट मेजर कर सकता है, कैलिब्रेशंस के लिए भी यूज़ किया जाता है। इस सभी चीज़ों के लिए पोटेंशियोमीटर का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसका ज़्यादातर प्रयोग हम वोल्टेज मेजरमेंट के लिए करते हैं। वोल्टेज मेजरमेंट यानी कि एक अननोन बैटरी हमें अगर हमारे पास हो और उस बैटरी का अगर वोल्टेज हमें पता न हो तो वो उस बैटरी का वोल्टेज पता करने के लिए हम पोटेंशियोमीटर का यूज़ करते हैं। हम अब देखते हैं कि ये पूरी सर्किट है, ये कैसे वर्क करती है। तो सर्किट के अंदर हमने देखा हुआ एक स्टैंडर्ड सेल कनेक्टेड है और एक बैटरी यहाँ पे कनेक्टेड है, जो बैटरी नॉन ईएमएफ है। नॉन ईएमएफ यानी कि ये वो बैटरी कनेक्टेड है जिस बैटरी का वोल्टेज हमें पहले से ज्ञात है, यानी कि इस वोल्टेज, ये जो बैटरी हमने कनेक्ट की हुई है इसका वोल्टेज हमें पहले से पता है। ये जो बैटरी है इसका वोल्टेज हमें पहले से पता है। इसके साथ एक के है, के स्विच है, एक गैल्वेनोमीटर कनेक्टेड है, इसके साथ ये स्लाइड वायर है, स्लाइड वायर का रेजिस्टेंस आर है, स्लाइड वायर का रेजिस्टेंस आर है। अब क्या होता है कि जब हम स्टैंडर्ड सेल, अगर जैसे ही हमने यहाँ पे स्टैंडर्ड सेल कनेक्ट किया तो सर्किट के अंदर करंट फ्लो होना शुरू हो गया। इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो होना शुरू हो गया। इस करंट को लिमिट हम रेगुलेटिंग रजिस्टर के द्वारा शुरुआत में कर देते हैं। जैसे ही हमने रेगुलेटिंग रजिस्टर के द्वारा इसमें करंट हमने लिमिट कर दिया, जैसे ही इस स्लाइड वायर के अंदर करंट फ्लो हुआ और हमने स्विच के को क्लोज किया तो उसी के साथ गैल्वेनोमीटर के अंदर तो इस दिशा में भी एक करंट फ्लो होना शुरू कर जाएगा। इस दिशा में भी एक करंट फ्लो होना शुरू कर जाएगा। जैसे ही अगर हमने ये स्विच को हमने क्लोज कर दिया तो इस दिशा के अंदर एक करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। तो हमारा जो बेसिकली जो मेन प्रिंसिपल है पोटेंशियोमीटर का, ये मेनली वर्क करता है गैल्वेनोमीटर में नल डिफ्लेक्शन में। गैल्वेनोमीटर में नल डिफ्लेक्शन यानी गैल्वेनोमीटर में नल डिफ्लेक्शन यानी गैल्वेनोमीटर के अंदर जो करंट जा रहा है अगर वो करंट ज़ीरो हो जाए तो उस कंडीशन को कहा जाता है गैल्वेनोमीटर का नल डिफ्लेक्शन। गैल्वेनोमीटर नल डिफ्लेक्शन यानी क्या कि इसके अंदर करंट कितना हो जाए, ज़ीरो हो जाए, तो इसको कहा जाता है नल डिफ्लेक्शन। तो ये नल डिफ्लेक्शन हम हमें कैसे मिलता है, हम ये देखते हैं पहले। जैसे कि हमें पता है कि जैसे जैसे ही यहाँ पे करंट फ्लो होना शुरू हुआ और इस लाइन में भी करंट फ्लो होना शुरू हुआ, तो ये दोनों पॉइंट पे ये दोनों पॉइंट पे कुछ ना कुछ वोल्टेज डिफरेंस भी प्रोड्यूस हुआ होगा। इस दोनों पॉइंट पे कुछ ना कुछ वोल्टेज डिफरेंस भी प्रोड्यूस हुआ होगा। तो अब ये जो वोल्टेज डिफरेंस प्रोड्यूस हुआ, तो इस वोल्टेज डिफरेंस के कारण, यानी कि यहाँ पे और यहाँ पे जो वोल्टेज डिफरेंस प्रोड्यूस हुआ, इन वोल्टेज डिफरेंस के कारण इस लाइन के अंदर करंट फ्लो हो रहा होगा। तो हमारा जो गैल्वेनोमीटर है ये करंट ही मेज़र करता है। तो हमें गैल्वेनोमीटर में नल डिफ्लेक्शन लाना है। तो गैल्वेनोमीटर में अगर हमें नल डिफ्लेक्शन लाना हो तो अगर हम यहाँ पे वोल्टेज और यहाँ पे वोल्टेज, अगर ये दोनों वोल्टेज अगर हम इक्वल कर दे, यानी कि यहाँ दोनों जगह पे जो पोटेंशियल है अगर ये दोनों सेम हो जाए, तो गैल्वेनोमीटर के अंदर करंट फ्लो होना ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि गैल्वेनोमीटर के कोई करंट फ्लो नहीं होगा। इसको अगर आसान भाषा में समझे तो ऐसे कह सकते हैं, हमारे पास एक पानी की टंकी है, ये एक पानी की टंकी है और एक ये दूसरी एक पानी की टंकी है। अगर ये पानी की टंकी, अगर मैं कहूँ कि ये पानी की टंकी बहुत ज़्यादा भरी हुई है और ये कम भरी हुई है, तो अगर यहाँ से यहाँ मैं एक पाइप कनेक्ट करूँगा, अगर यहाँ से यहाँ मैं एक पाइप कनेक्ट करूँगा तो इसके अंदर जो पानी का फ्लो है ये किस डायरेक्शन में होगा, ये हायर से ये लोअर की तरफ होगा। लेकिन ये कब तक होगा, ये तब तक ही होगा जब तक दोनों तरफ पानी का लेवल सेम ना हो। पानी का लेवल यानी कि दोनों तरफ जो प्रेशर है वो सेम ना हो जाए। अगर मान लो कि उसके बाद यहाँ पे दोनों जगह पे अगर प्रेशर सेम हो गया, फिर ये पाइप हमने भले ही यहाँ पे कनेक्ट कर दी, फिर भी ना तो इधर से इधर पानी आएगा ना तो इधर से इधर पानी आएगा। यानी कि दोनों जगह पे जब प्रेशर सेम हो गया, यानी कि दो टंकी पे दोनों जगह पे अगर प्रेशर सेम हो गया तो किसी भी प्रकार का पानी फ्लो नहीं होगा। तो इसी प्रकार से हमारा वोल्टेज भी कार्य करता है। वोल्टेज जब यहाँ पे वोल्टेज और यहाँ पे वोल्टेज सेम हो जाए तब ना तब यहाँ पे किसी भी प्रकार का करंट फ्लो नहीं करेगा। तो इसी को क-, और जब यहाँ पे किसी भी प्रकार का करंट फ्लो नहीं करेगा तब गैल्वेनोमीटर ज़ीरो डिटेक्शन शो करेगा। अब गैल्वेनोमीटर ज़ीरो, पहले तो ये बताओ कि यहाँ पे वोल्टेज सेम होगा कैसे, यहाँ पे वोल्टेज सेम होगा कैसे। यहाँ पे वोल्टेज सेम करने के लिए हमने ये जो रेजिस्टेंस, ये हमने जो कॉन्टैक्ट पॉइंट लिया है, जो कि पूरे ये हमारे जो ये पूरा जो स्लाइड वायर है, इसी स्लाइड वायर पे मूवमेंट होता रहता है। मूवमेंट, अगर स्लाइड वायर को हम मूव करवाएं, अगर स्लाइड वायर को हम किसी डायरेक्शन में मूव करा, अगर मैंने स्लाइड वायर को मैंने इस डायरेक्शन में मैंने मूव करवाया, तो इस डायरेक्शन में मूव करवाने के बाद मुझे पता चला कि यहाँ कोई एक पॉइंट पे आके, यहाँ इस पॉइंट पे अगर मैंने स्लाइड वायर को ला दिया तो ये पोटेंशियल और ये पोटेंशियल दोनों पोटेंशियल सेम हो गए। तो एक रीडिंग तो मुझे यहाँ से मिल जाएगी। यहाँ से कौन सी रीडिंग मिलेगी मुझे, यहाँ से रीडिंग मिलेगी कि जो मेरा वोल्टेज है ई वन वो कि, किसके बराबर हो गया, यानी कि ये स्लाइड वायर के अंदर जो करंट फ्लो हो रहा था वो, और स्लाइड वायर का रेजिस्टेंस, और साथ ही में स्लाइड वायर जो हमने मूव करवाया तो कुछ लेंथ पे जाके वो वहाँ पे पोटेंशियल उसने सेम बताया हमें, तो वो लेंथ, ये दोनों लेंथ का ये इक्वेशन एक हमें फर्स्ट इस पे से हमें मिलता है, इस फर्स्ट फिगर से हमें ये इक्वेशन मिलता है। जब हमारे पास ये बैटरी हमने कैसे कनेक्ट की, जिसका वोल्टेज हमें पता है, वो बैटरी हमने यहाँ पे कनेक्ट की। अब देखते हैं अब आगे क्या होता है। अब आगे हमें ये देखने को मिला कि अब हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिए एक अननोन बैटरी, क्योंकि हमारा जो पोटेंशियोमीटर है उसका मेन प्रिंसिपल है कि unknown battery, unknown voltage measure करना। अननोन वोल्टेज कौन सा, यानी कि अननोन बैटरी का वोल्टेज हमें मेजर करना है। यानी कि अब देखिए यहाँ पे, अब मैंने यहाँ पे ई वन, जहाँ, जहाँ पे पहले यहाँ पे ई वन था और यहाँ पे बी वन था, उसको हटा के अब यहाँ पे मैंने कौन सी बैटरी कनेक्ट कर दी, बैटरी बी टू कनेक्ट कर दी। बैटरी बी टू यानी कि वो बैटरी कौन सी होगी, अननोन ई एम एफ वाली बैटरी होगी, यानी कि वो बैटरी होगी जिसका वोल्टेज हमें मेज़र करना है, वो बैटरी होगी। तो हमने जब पहली बार मेज़र किया, हमने जब इस वाले पे मेज़र किया, तब हमें एक इक्वेशन मिला था। क्या क्या इक्वेशन था, E one is equal to I R L one हमें मिला था। तो इसी प्रकार दूसरे में से भी हमें इक्वेशन मिलेगा। दूसरे में से कैसे मिलेगा, सेम वही पहली वाली प्रोसेस ही हमें फिर से करनी है कि जैसे ही हमने यहाँ पे बैटरी बी टू कनेक्ट की, जैसे ही हमने यहाँ पे बैटरी बी टू कनेक्ट की और स्विच को हमने क्लोज कर दिया, स्विच को हमने क्लोज कर दिया, तो हमारा जो पहले पॉइंट यहाँ पे था, ये, ये सी वाला पॉइंट पहले यहाँ पे था, लेकिन वो यहाँ पे था और गैल्वेनोमीटर में करंट ज़ीरो था। वो इसलिए क्योंकि उस वक्त बैटरी का वोल्टेज यहाँ पे कोई और बैटरी कनेक्ट थी, उस बैटरी के वोल्टेज के हिसाब से गैल्वेनोमीटर में करंट ज़ीरो था। लेकिन अब हमने बैटरी दूसरी कनेक्ट कर दी है यहाँ पे, जिसका वोल्टेज हमें पता ही नहीं है। तो इस बैटरी के कारण यहाँ पे गैल्वेनोमीटर में फिर से करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। तो इस बार अगर हमें फिर से नल डिफ्लेक्शन लाना हो तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे कि ये जो पॉइंटर है, ये हमारे पास जो ये पॉइंटर है, इस पॉइंटर को हम स्लाइड वायर पे आइदर और दिशा में हम इसको मूव करवाएंगे। तो उस दिशा में मान लीजिए कि कहीं और यहाँ पे कहीं पे आके वो स्थिर हो गया कि यहाँ पे आने के बाद हमें नल डिफ्लेक्शन मिल गया, यहाँ पे आने के बाद हमें गैल्वेनोमीटर में नल डिफ्लेक्शन मिल गया, यानी कि गैल्वेनोमीटर में करंट ज़ीरो हो गया। तो जैसे ही वहाँ पे करंट ज़ीरो हुआ तो हम एक ही इक्वेशन यहाँ पे एक और इक्वेशन यूज़ करेंगे, यानी कि करंट ज़ीरो हुआ यानी मतलब क्या हुआ कि जो ई टू वोल्टेज है वो, यानी कि यहाँ पे जो ई टू वोल्टेज है वो ये इसके अंदर स्लाइड वायर के अंदर फ्लो होने वाला करंट, स्लाइड वायर का रेजिस्टेंस और इस बार जो लेंथ है ये इन दोनों लेंथ के इक्वल में हो जाएगा, यानी कि आई आर एल टू हो जाएगा। लेकिन हमें तो मेज़र करना है एक अननोन वोल्टेज कितना है, हमें ये मेज़र करना है। तो ये मेज़र करने के लिए हमारे पास इक्वेशन बने थे। पहले फिगर से क्या इक्वेशन बना था हमारे पास, इक्वेशन बना था E one is equal to I R L one, I R L one बना था। और ये दूसरी वाली से क्या बना, E two is equal to I R L two, ये इक्वेशन बना I R L two, sorry guys, I R L two, थोड़ा चला लीजिएगा <laughs> इतना बहुत इतना बहुत चल जाता है, थोड़ा प्रॉब्लम है मोबाइल्स में इसलिए। चलिए देखिए हमारे पास ये दो इक्वेशन बन गए। हम एक काम करते हैं, हम ये दोनों इक्वेशन को कंपेयर करवाते हैं, यानी कि एक दूसरे से डिवाइड करवा देते हैं। तो E one is equal to I R L one divide by E two is equal to I R L two, ये दो इक्वेशन हमारे पास बन गए। तो यहाँ पे एक चीज़ देखो, I R और I R cancel out हो रहे हैं, ये दोनों एक दूसरे से कैंसल आउट हो रहे हैं। मैं थोड़ा ये रफ कर देता हूँ, ये दोनों एक दूसरे कैंसिल आउट हो गए। तो फाइनल इक्वेशन क्या बना हमारे पास, E one divide by E two is equal to L one divide by L two, ये इक्वेशन बना। हमें तो ई टू का वोल्टेज हमें तो फाइंड आउट करना है ना, बैटरी ई टू का क्या वोल्टेज हमें वही ढूंढना है। तो वो अगर हमें ढूंढना हो तो हमारे पास जो इक्वेशन बना वो क्या था, हमारे पास जो इक्वेशन बना था वो था E one divide by E two is equal to L one divide by L two. तो हमें ई टू का वोल्टेज अगर फाइंड आउट करना हो तो उसके क्या लिखा जाएगा, E one L two divide by L one, ये इक्वेशन लिखा जाएगा। अगर हम ये इक्वेशन यूज़ करते हैं तो हमें ये ई टू पे कितना वोल्टेज था वो हमें मिल जाएगा।
और अगर प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमीटर की बात करें तो ये प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमीटर के अंदर ही हमें एक चीज़ का ध्यान रखनी होती है, हमें दो तीन चीज़ों की ध्यान रखनी होती है। पहली चीज़ तो क्या कि हम ये जो बैटरी कनेक्ट करते हैं ना, ये बी वन और बी टू, इन दोनों की पोजीशन, ये जो पोलैरिटी है ना, जो फिगर में बताई हुई है, सेम ऐसी की ऐसी ही पोलैरिटी हमें रखनी है। जिस प्रकार से फिगर, फिगर के अंदर जो पोलैरिटी शो की हुई है उसी प्रकार से हमें पोलैरिटी रखनी होती है। फिर हमें जो बी वन बैटरी है, ये बी वन बैटरी जो हमारे पास है ना, ये बी वन बैटरी हमें स्टैंडर्ड बैटरी होनी चाहिए। स्टैंडर्ड बैटरी यानी कि इस बैटरी का वोल्टेज हमें ज्ञात होना चाहिए, हमें पहले से पता होना चाहिए, इस प्रकार की बैटरी होनी चाहिए। फिर, फिर तीसरा पॉइंट क्या है? तीसरा पॉइंट है कि ये जो स्विच हम के यूज़ करते हैं ना, ये स्विच के, ये स्विच के है ना, एक पुश बटन होनी चाहिए। पुश बटन क्यों होनी चाहिए? अगर ये पुश बटन नहीं होगी तो हमारे गैल्वेनोमीटर जो ये हमने कनेक्ट किया हुआ है, ये गैल्वेनोमीटर के अंदर, ये गैल्वेनोमीटर के अंदर बहुत लंबे समय तक करंट पास होता रहेगा और वो भी हाई करंट पास होता रहेगा। और हमारा जो गैल्वेनोमीटर है ये तो सिर्फ माइक्रो एम्पियर की रेंज में गैलो करंट मेजर करता है। अगर इसके अंदर गैल्वेनोमीटर के अंदर लंबे समय तक अगर उसके अंदर करंट फ्लो हुआ तो हमारा गैल्वेनोमीटर डैमेज भी हो सकता है। तो इसीलिए हम जो स्विच के यूज़ करते हैं ये हम push button type switch के यूज़ करते हैं। फिर एक चौथा पॉइंट है, आखिरी पॉइंट है, वो है कि बैटरी बी जो हमने यहाँ पे कनेक्ट की है, यहाँ पे हमने जो बैटरी बी कनेक्ट की है, ये बैटरी बी की कैपेसिटी ज़्यादा होनी चाहिए। यानी कि ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है कि ये जो हमारी सर्किट है, सर्किट के अंदर करंट कांस्टेंट रहता है। तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा।